Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत में अक्सर आपने देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा कि यहाँ पर लोगों को शॉर्टकट बहुत पसंद है। मतलब अगर आप किसी से कहिए कोई काम करना है और उसमें फिजिकल एक्टिविटी इन्वॉल्व है तो कहीं ना कहीं लोग उससे कतराएंगे और शॉर्टकट के माध्यम से उसको करने की कोशिश करेंगे ताकि उनका फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा ना बढ़े। और इसका परिणाम क्या हुआ है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर Lancet की एक स्टडी आई थी, इसके अंदर बताया गया कि भारत के अंदर पचास परसेंट से ज़्यादा अडल्ट्स Unfit हैं, physically Unfit है। सोच के देखिए। और सोचिए, हम जब बात करते हैं हमारे देश की इतनी बड़ी आबादी है और आधी जनसंख्या, आधा जो हमारा अडल्ट पॉपुलेशन है, अगर वो अनफिट रहेगा तो वो काम कैसे कर पाएगा। ये आप देख सकते हो खबर, every second Indian adult physically inactive fails W H O guidelines. और इसी के बारे में हम थोड़ा डिटेल से चर्चा करेंगे कि डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस क्या कहती है, Lancet के स्टडी में क्या बताया गया है, आगे हम क्या कर सकते हैं, आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये बता दूं कि आप में से जो भी लोग दो हज़ार पच्चीस की UPSC की तैयारी कर रहे हैं, आप हमारे बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो तीन अलग-अलग लैंग्वेजेस में ये बैच स्टार्ट हो रहा है एट्थ ऑफ जुलाई से, और इसके अंदर आपको Prelims, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। बस हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट किसी भी कोर्स किसी भी बैच में ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहाँ पर एक न्यू डेटा पब्लिश किया गया है Lancet ग्लोबल हेल्थ के अंदर, एक, अ, अ, डेली है, मतलब मैगजीन आप कह सकते हो, जिसके अंदर कई सारे जो डेटा है अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से वो आपका डाला जाता है। इसके अंदर ये बताया गया है कि भारत के अंदर जितनी भी आबादी है अडल्ट पॉपुलेशन की, ध्यान रखिएगा हम भारत की आबादी की बात करते हैं तो आज के प्रेजेंट टाइम में बोला जाता है कि लगभग एक सौ चालीस करोड़ की आबादी होगी। इसमें से अगर मैं कहूं, मान लो एग्जांपल के तौर पर हंड्रेड करोड़ अडल्ट पॉपुलेशन है, ठीक है, तो इसमें से फिफ्टी परसेंट मतलब पचास करोड़ आबादी हमारी फिजिकली इनएक्टिव है। सोच के देखिए, मतलब वो उतना काम नहीं करती है, फिजिकली एक्टिव नहीं है, जैसे कि वॉकिंग करना हो गया, स्विमिंग करना हो गया, मतलब फिजिकल एक्टिविटी फिफ्टी परसेंट लोगों में आपको नहीं देखने को मिलेगा। और ये बहुत चिंता का विषय है। और मैं आपको बता दूं इसमें से सबसे ज्यादा अनफिट एक्चुअली महिलाएं हैं, लगभग फिफ्टी सेवन परसेंट। जितनी भी अडल्ट महिलाओं की संख्या उसमें से फिफ्टी सेवन परसेंट अनफिट हैं, और जितने भी अडल्ट मेन की संख्या है भारत के अंदर उसमें से फोर्टी टू परसेंट physically unfit हैं। और ये काफी अलार्मिंग इसलिए मैं आपको बताता हूं क्योंकि दो हज़ार में ये संख्या अगर आप देखोगे इंडियन एडल्ट्स का, ये ट्वेंटी टू पॉइंट थ्री परसेंट था, जो कि अभी बढ़कर फिफ्टी परसेंट हो गया है दो हज़ार बाईस में। और ऐसा ही चलता रहा अगर तो दो हज़ार तीस आते आते सिक्सटी परसेंट हमारा जो अडल्ट पॉपुलेशन है वो physically Unfit हो जाएगा। मतलब अगेन आप इसमें से देख पाओगे यहाँ पर, जो मेन का पॉपुलेशन है उसमें से आप देखिए इन द ईयर 2000 19-20% संख्या जो है अडल्ट पॉपुलेशन की physically Unfit थी। ये बढ़ते बढ़ते अब हो गया है करीब 42%, और ये क्योंकि मेन की हम बात कर रहे हैं, और ये 2030 तक 51% हो जाएगा। और वहीं फीमेल आप देखिए 2000 में 25% अडल्ट फीमेल अनफिट थी और ये इस समय 57% और ये बढ़कर 68% हो जाएगा। तो काफ़ी चिंताजनक इशू है, क्योंकि जब हम बात करते हैं कि डेमोग्राफिक डिविडेंड की हमारी इतनी बड़ी आबादी है, हम उसका फ़ायदा कैसे ले सकते हैं, काम करवा सकते हैं, लेकिन वो अनफिट होंगे, हेल्थ सही नहीं होगा, जल्दी मृत्यु भी हो जाती है इसी कारण की वजह से, कई क्योंकि कई सारे डिजीज़ हो जाते हैं। तो इसके ऊपर हमें फोकस करने की जरूरत है। ये इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट क्यों है मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली अगर आप देखोगे जो डब्ल्यू एच ओ का रिकमेंडेशन है उसमें ये बोला गया है कि कम से कम 150 से 300 minute of moderate aerobic activity हर हफ्ते होना चाहिए अडल्ट का। मतलब एरोबिक एक्टिविटी का मतलब हो गया कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज, चाहे आप वॉक कर रहे हो पार्क में, स्विमिंग कर रहे हो, कुछ भी ऐसा हो। अब ऐसा वॉक नहीं जैसे कि आपने देखा होगा घर में आप इधर से उधर चल रहे हो, एक रूम से दूसरे रूम जा, ये वॉक नहीं होता है, इसको आप नहीं काउंट कर सकते। प्रॉपर तेजी से वॉक करना पार्क में या फिर कहीं पर भी, या फिर जॉगिंग करना, ठीक है, कुछ भी इस तरह की फिजिकल जो एरोबिक एक्टिविटी होती है जिसमें आपका हार्ट बीट तेज हो जाता है, ठीक है, आप ज़्यादा सांसें लेते हो, तो जिससे आप स्वस्थ रह सको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें कई सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, जैसे कि 150 minutes of moderate intensity activity हो सकता है और 75 मिनट्स ऑफ विगरस इंटेंसिटी एक्टिविटी हो सकता है। तो अलग-अलग कॉम्बिनेशन में यहाँ पर किया जाए, लेकिन कम से कम हफ्ते में 150 से 300 मिनट इस तरह का एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि ये जो फिजिकल इनएक्टिविटी है इसकी वजह से लोगों को बहुत सारी डिजीज़ हो सकती हैं, खतरा बढ़ जाता है, जैसे कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हो गया, heart attack, strokes, type 2 diabetes, dementia, cancers अलग-अलग प्रकार के ये डेवलप हो सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, ये जो स्टडी किया गया उसमें ये पाया गया कि टोटल 195 कंट्रीज में दुनिया भर में भारत ट्वेल्थ नंबर पर है। सोच के देखिए, मतलब Bharat twelfth highest prevalence of insufficient physical activity आपको देखने को मिलेगा। और दुनिया भर में मैं आपको बताऊं तो लगभग 31% of adults they are physically unfit, लेकिन भारत में कितना है, वो है आपका 50%। तो काफी डिफरेंस है ये आपको देखने को मिल रहा है। और पूरे दुनिया में जो पॉपुलेशन है ना, उसमें से 1.8 बिलियन पॉपुलेशन अनफिट है। अब यहाँ पर कई लोग सवाल पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों, भारत में इतना प्रॉब्लम क्या? देखो, यहाँ पर कई सारे कारण बताए जा रहे हैं, कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। एक तो जो वर्क करने का पैटर्न है वो काफ़ी चेंज हो रहा है। रिसेंट कोविड के बाद स्पेशली आपने देखा होगा वर्क फ्रॉम होम काफ़ी बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा बाहर जाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा जो एनवायरमेंट में चेंजेस हैं वो आपको देखने को मिल रहे हैं। ट्रांसपोर्टेशन आजकल काफ़ी कन्वीनियंट हो गया, अगर आपको दो, अ, मतलब 200 मीटर की दूरी पर भी जाना है, लोग एक्टिवा, एक्टिविटी, एक्टिवा निकालते हैं और उसको लेकर जाकर काम करके आ जाते हैं। वॉक कोई नहीं करना चाहता, ठीक है। तो इस तरह के कई सारे कारण आपको देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो highest rate of physical inactivity ये पूरे दुनिया भर में जो high income Asia Pacific region है वहां पर देखने को मिला है। साउथ ईस्ट एशिया जो रीजन हो गया, और साउथ एशिया भी पीछे नहीं है। साउथ एशिया का मतलब भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, भले ही अलग अलग देश हैं लेकिन नेचर सबका सेम है, आप समझिए। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, जहां भी आप जाओगे तो वहां पर 45% पॉपुलेशन ऐसी अडल्ट पॉपुलेशन जो physically Unfit है। और जहां पर लोग फिजिकली Unfit उतने नहीं हैं वो आपको देश मिलेगा, जैसे वेस्टर्न कंट्रीज में जो हाई इनकम कंट्रीज हैं वहां पर 28%, ओशियाना रीजन में 14%, ठीक है। तो ये एक चीज बहुत कंसर्निंग है। खैर, भारत के लिए क्यों ये इतना ज़्यादा कंसर्न है मैं आपको बताता हूं, क्योंकि इंडियंस जेनेटिकली अगर आप देखोगे उनको सबसे ज़्यादा खतरा रहता है नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस का। मतलब पूरे दुनिया में आप देखिए, अगर मैं कहूं कि किस किन लोगों को सबसे ज़्यादा हार्ट डिजीज़ का खतरा है, डायबिटीज़ का खतरा है, वो आपको भारतीय देखने को मिलेंगे। तो हमारा डीएनए मतलब हमारा जेनेटिकली भी इतना ज़्यादा हम प्रोन है और फिजिकल एक्टिविटी ना करके हम उस खतरे को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, एग्रीगेट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी की वजह से यहाँ पर जरूरी होता है कि हम इसके ऊपर फोकस करें। और डब्ल्यू एच ओ का जो गोल है वो इसीलिए है, यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था डेढ़ सौ से तीन सौ मिनट पर वीक, वो इसीलिए ताकि हार्ट डिजीज, डायबिटीज़, ओबेसिटी, इस तरह की चीज़ों को कहीं ना कहीं रिड्यूस किया जा सके। लेकिन क्या हुआ है ना, स्पेशली इन सारे रीजन्स में आपने देखा होगा जो अर्बनाइजेशन है, इंडस्ट्रियलाइजेशन है, वो काफ़ी डिले हो गया। क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज में अगर आप देखोगे इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह वो बहुत पहले के समय हो गया था। अब उस समय क्या था कि टेक्नोलॉजी उतनी थी नहीं, तो लोगों को फिजिकल एक्टिविटी काफ़ी करना पड़ता था। आज के डेट में मैन्युफैक्चरिंग या फिर इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर आप देखोगे उसमें टेक्नोलॉजी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो गया है, तो यहाँ पर उतना ज़्यादा लोग फिजिकली एक्टिव नहीं रहते। तो ये भी एक कारण है आपको समझने की जरूरत है। यहाँ पर एक और क्वेश्चन यह मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि भारत में स्पेशली जो महिलाएं हैं वो ज़्यादा फिजिकली इनएक्टिव हैं, क्योंकि कई लोग सवाल पूछ सकते हैं कि सर अब महिलाएं तो काफ़ी काम वाम भी करती हैं, घर में भी करती हैं, बाहर का भी कई बार देखना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर जो डॉक्टर्स हैं उनका ये कहना है कि कई स्टडीज़ में ये पाया गया कि भारत में जो महिलाओं का फिजिकल एक्टिविटी है वो सबसे कम है। इसका कारण क्या है मैं आपको बताता हूँ। कई बार आपने देखा होगा लोग इस चीज़ को समझ लेते हैं कि अगर महिला काम कर रही है, किचन में काम कर रही है, घर में कुछ काम वाम कर रही है, तो वो फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल एक्सरसाइज में काउंट होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। Let me tell you, doctors का ऐसा मानना है कि that is not good form of physical exercise. जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप वॉक करते हो, ठीक है, तो अगर आप पार्क में वॉक करोगे, कहीं करोगे, तो तेजी से आप वॉक करोगे ना, थोड़ा सा उसके चक्कर लगाओगे। और घर में आप हो तो कितना तेजी से आप वॉक कर, आप थोड़ा सा एक रूम से दूसरे रूम चले गए, किचन में, अब मान लो घर में जो है महिलाएं जो है खाना बना रही हैं, तो वहाँ पर खड़े होके बना रही हैं, खड़े हो रही हैं, उनको लग रहा है कि वो थक गई हैं, लेकिन वो अपने लिए टाइम नहीं दे पा रही हैं। तो इसलिए कई बार ऐसा लगता है कि वो फिजिकली बहुत एक्टिव हैं, लेकिन एक्चुअल में फिजिकली भले ही वो काम कर रही हैं लेकिन वो फिजिकली उतनी एक्टिव नहीं है। उसके बाद कल्चरल बैरियर्स वगैरह स्पेशली भारत वगैरह में कई, कई देशों में है, यहाँ पर कि लोग, महिलाएं जो है बाहर उतना काम करने नहीं जाती। तो ये सब कुछ कारण है जिसकी वजह से महिलाएं ज़्यादा इनएक्टिव हैं, फिजिकली इनएक्टिव हैं। और भारत का मैं आपको बता दूं, भारत बांग्लादेश, भूटान और नेपाल इनसे भी पीछे है महिलाओं के मामले में। तो अब फाइनली यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि क्या करना चाहिए। सिंपल सी चीज़ है, एक्सरसाइज करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और <laughs> देखो मैं बोल तो दे रहा हूँ, मुझे खुद ये बात पता है कि मेरे लिए भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा लर्निंग है, मैं आप सबको बता तो रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे भी पता है कि मुझे भी इस चीज़ में इन्वॉल्व होना चाहिए। मैं भी उतना फिजिकली एक्टिव नहीं हूँ, वीडियोज़ वगैरह बना रहा हूँ, बैठ के बना रहा हूँ, उतना फिजिकल एक्सरसाइज नहीं हो पाता। तो मैंने सोचा कि चलो मैं बता रहा हूँ, क्या पता मैं भी इससे सबक सीखूंगा और चीज़ों को स्टार्ट करूँगा करना। खैर जो भी है मैं आपको बता दूं, कम से कम डेली बेसिस पर आपको इंश्योर करना चाहिए कि 30 से 40 मिनट का आपका फिजिकल एक्सरसाइज हो। तो अगर आप इतना होगा तो आपका जो लाइफ है वो सही तरीके से गुजर सकेगा। और साथ ही साथ डाइट देखो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। No matter how much exercise you are doing, no matter आप कितना भी जिम जा रहे हो, कुछ कर रहे हो, अगर आपका डाइट सही से नहीं है ना, सिर्फ जंक फूड कंज्यूम कर रहे हो, तो उससे काम नहीं चल पाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर जो लोग अल्कोहल पीते हैं उनके लिए तो और इशू है, टोबैको, ठीक है, स्मोकिंग हो गया। तो इस तरह की चीज़ों पर फोकस करना चाहिए कि ये सब ना हो। खैर आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ये जो latest स्टडी आई थी Lancet की और इसके बारे में काफ़ी चर्चा भी हो रहा था, आई होप इस वीडियो से आपको समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो जो मिल्क के अंदर न्यूट्रिएंट्स होता है उससे रिलेटेड चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसमें से एक स्टेटमेंट रॉन्ग है, गलत है, आपको बताना है कौन सा। और इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो, वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।